खजूर गजायद और ताकर से बरपूर भल है इसको अनर्जी का पावर होस कहा जाता है दुनिया बढ़ में खजूर की तीन हजार से ज्यादा एकसाम पाई जाती हैं कुझूर में वाइटामेंज, जिंक, पोटाशियन, सोडियम, फास, फॉरस, मिल्रद और फाइबर पाई जाते हैं सब अनासर इंसानी सेहत के लिए फाइदे मन हैं खुझूर रोजाना साथ दिन तक खाई जाएं तो मौ की नाली, छोटी याद, बड़ी याद, और मेदे की सफाही कर देती हैं शदीन गर्मी के आलम में फोरी तोर पर तमानाई बहाल करने के लिए खुझूर बहुत फाइदे मन है बलगम को हारिज कर देती हैं, बाद माहिरें इसे टीबी में भी मुश्र करार देते हैं, पुरानी कबज में भी बहतरीन दुआओ बहतरीन इलाज है खुझूर को नहार मुखाया जाए तो ये पेर के कीरों को हतम कर देती है और खुझूर के इसमाद से उमर में अजापा होता है खुझूर नजर को तेज करती है, इसके मसलसल इसमाद से नजर की कमजोरी को रोका जा सकता है कजूर को दूर में उबाल कर खाना बेतरी मकवी यानी ताकत देने वाली गजा है कजूर के साथ खीरा या कक्री खाना जिस माननी कमजोरी और दुबलापन को हतम कर देता है कजूर का इस्तमाल इसमानी और असाभी कमजोरी दूर करने के लिए हर उमर के अफराद के लिए यकसा मफीद होता है पांच अदर कजूरें दस अदर मदाम एगलास दूद में गरैन करके पी लीजिए हाफजा और असाभी कमजोरी के लिए बेक्तरीन नुसा है खंजूर हैं उनकी कमी को पूरा करती हैं कुवत मदाफियत को बढ़ाती है इस सना की मजीद अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजेगा